स्पॉनों के भोजन के लिए राइस ब्राउन एवं सरसों की खली के मिश्रण का प्रयोग किया जाता है पहले साथ दिन स्पॉन के कुल संचित वजन का चार गुणा भोजन दिया जाना चाहिए जिसमें राइस ब्राउन एवं सरसों की खली की मात्रा बराबर होनी चाहिए दूसरे सप्ताह में भोजन की मात्रा मतस्य बीजों के वजन का आठ गुना हो जाता है स्पॉनों के भोजन के लिए राइस ब्राउन एवं सरसों खली के मिश्रन को पाउडर बना कर तलाब में छड़काओ करना चाहिए उदाहरन के तौर पर अगर संचित स्पॉन की मातरा एक किलोग्राम है तो पहले 7 दिनों तक प्रति दिन 4 किलोग्राम भोजन की आवशक्ता होगी जिसमें 2 किलोग्राम राइस ब्राउन तथा 2 किलोग्राम सरसों की खली होनी चाहिए आईए अब इसे सिलसिलेवार तरीके से समझें एक से साथ दिनों के जीरा के लिए कुल संचित स्पॉन के वजन का चार गुणा भोजन प्रति दिन देना चाहिए. ध्यान रहे कि राइस ब्राउन एवं सरसों की खल्ली को बराबर मात्रा यानि एक अनुपात एक की मात्रा में मिला कर भोजन के रूप में देना है. फिर आज से 14 दिनों में कुल संचित स्पॉन के वजन का आजगुणा भोजन प्रति दिन देना चाहिए. पंद्रा दिन पूरा हो जाने पर भोजन नहीं देना चाहिए. और फिर सोलहवे दिन फ्राई को जाल द्वारा निकालना चाहिए.